नमस्कार दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल के एक और नए वीडियो में। वेल, आज हम आपको लेकर आए हैं सेक्टर xu 3 में, जो कि Greater Noida का एक काफ़ी बड़ा सेक्टर है, जिसके अंदर बहुत सी ग्रीनरी है और आपको एक साइज़ देखने को मिलता है, जिसका मतलब है कि हर एक जेंट्री इस सेक्टर में एक जैसे रहने वाली है। तो चलिए देखते हैं कैसा रहने वाला है सेक्टर xu 3 और क्या-क्या फैसिलिटीज़ आपको इस सेक्टर में मिलने वाली है। सो, जैसा हमने आपको बताया, आज हम आए हैं Greater Noida के आखिरी रेजिडेंशियल सेक्टर में, जिसे हम xu 3 या फिर xu 3 के नाम से भी जानते हैं। बेशक ये सेक्टर Greater Noida के बिल्कुल आखिरी में आता है, लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सी खूबियाँ इस सेक्टर में जो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो शुरू करते हैं सेक्टर xu 3 की लोकेशन की। सेक्टर xu 3 एक ऐसी प्राइम लोकेशन के ऊपर लोकेटेड है जिसके आसपास आपको काफ़ी सारा बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया देखने को मिल जाएगा। इसके चलते ये सेक्टर उन सभी लोगों को बहुत अट्रैक्ट करता है जो भी उस इंडस्ट्रियल एरिया में जॉब करते हैं या वहाँ पे अपना काम करते हैं। बात करें इस सेक्टर की दूरी परी चौक से तो अराउंड 9 किलोमीटर की रहने वाली है। 130 मीटर रोड से भी ये सेक्टर केवल 3 किलोमीटर की दूरी पे है, जिसके चलते आप आगे नोएडा या फिर दिल्ली कनेक्ट कर सकते हैं। ये सेक्टर की दूरी ईस्टर्न पेरिफेरल से भी 3 से 4 किलोमीटर की रहने वाली है। और सबसे बड़ी एडवांटेज फ्यूचर एस्पेक्ट से अगर देखें तो दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर से भी ये सेक्टर की दूरी महज 3 किलोमीटर की रहने वाली है, जिसके चलते जब उस एरिया में इंडस्ट्री सेटअप होगी तो ये सेक्टर को बहुत सी एडवांटेज मिलने वाली है इन टर्म्स ऑफ ऑक्यूपेंसी, क्योंकि उन सभी लोगों के लिए सेक्टर Greater Noida का आखिरी सेक्टर नहीं गिना जाएगा, बल्कि वहां से पहला सेक्टर आएगा और इसके चलते फ्यूचर में इस सेक्टर का काफ़ी ज़्यादा नाम होने वाला है वहां की लोकल मार्केट में। तो इन सब फैक्टर्स को देखते हुए ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि सेक्टर xu 3 बहुत प्राइम जगह पे लोकेटेड है, जिसके आसपास इंडस्ट्रीज होने के कारण यहाँ पे आज नहीं तो कल हमें काफ़ी अच्छी बसावट देखने को मिलेगी। एक्सेसिबिलिटी में Greater Noida के हर एक सेक्टर की तरह ये सेक्टर के आसपास भी आपको 60 मीटर वाइड रोड देखने को मिलेगी और सेक्टर के अंदर भी 18 मीटर, 12 मीटर या फिर 9 मीटर वाइड रोड आपको देखने को मिलेगी। ये सेक्टर एक काफ़ी बड़ा सेक्टर है और इस सेक्टर के अंदर ग्रीनरी का भी बहुत ख्याल रखा हुआ है। इतने बड़े सेक्टर के अंदर आपको टोटल 10 बड़े बड़े पार्क्स देखने को मिलेंगे और इसके अलावा 6 से 7 बहुत अच्छे साइज की ग्रीन बेल्ट। तो इसके चलते जब भी आप इस सेक्टर को विजिट करेंगे आपको ग्रीनरी की तरफ से कभी भी निराशा नहीं होगी। सेक्टर xu 3 एक काफ़ी बड़ा सेक्टर है अपने साइज़ के हिसाब से और ये सेक्टर 3 ब्लॉक्स के अंदर डिवाइडेड है, जिनमें केवल आपको 120 मीटर के सिंप्लेक्स विलास जो कि अथॉरिटी के द्वारा बनाए गए हैं वही देखने को मिलेंगे। सभी ब्लॉक्स गेटेड रहने वाले हैं, जिसके एंट्रेंस पे ही आपको गार्ड्स भी देखने को मिलेंगे।
तीनों ब्लॉक्स में सिर्फ एक ही साइज़ के अथॉरिटी के बनाए हुए आपको विलास देखने को मिलेंगे। पूरा का पूरा सेक्टर अथॉरिटी के बनाए हुए 120 मीटर के विलास आपको ऑफर करता है, जिनकी डायमेंशन 8 मीटर बाय 15 मीटर रहने वाली है, जिसमें फ्रंट 8 मीटर का होगा और डेप्थ 15 मीटर की। सेक्टर के अंदर ही और आसपास ही आपको सारी बेसिक फैसिलिटीज़ और अमेनिटीज़ अवेलेबल है। बात करें एजुकेशन की तो टॉप स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज सेक्टर के आसपास ही आपको मिलने वाली है। यूनिवर्सिटीज़ में बेनेट यूनिवर्सिटी भी ये सेक्टर के बहुत पास ही लोकेटेड है, जिसके चलते स्टूडेंट्स के लिए भी ये सेक्टर उनकी पहली चॉइस रहता है। नियरेस्ट हॉस्पिटल की दूरी भी यहाँ से तीन से साढ़े तीन किलोमीटर की रहने वाली है। बात करें सेक्टर की ऑक्यूपेंसी की तो अभी के हिसाब से अराउंड ये सेक्टर 40 टू 45% ऑक्यूपाइड है, लेकिन ऐसी काफ़ी सारी लेन्स है जहाँ पे आपको इस सेक्टर की ऑक्यूपेंसी काफ़ी अच्छी मिलेगी, लेकिन ऐसी भी बहुत लेन्स है जहाँ पे ऑक्यूपेंसी अभी कम है। सेक्टर के बिल्कुल अपोजिट आपको इंडस्ट्रियल एरिया देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी इंडस्ट्री सेटअप हो रही है। तो अब बढ़ते हैं सेक्टर के प्राइस के ऊपर। तो जो भी प्राइस यहाँ पे Sector xu 3 के 120 स्क्वायर मीटर के अथॉरिटी के द्वारा बने हुए इंडिपेंडेंट विला की रहने वाली है, वो काफ़ी हद तक डिपेंड कर सकती है विला की लोकेशन के ऊपर। लेकिन फिर भी जो एवरेज प्राइस आज की डेट के हिसाब से 120 मीटर के विला का चल रहा है, वो अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो रहा है। आप डेट को ज़रूर रेफर करें क्योंकि फ्यूचर में ये प्राइस बढ़ या गिर सकता है। So in the end sector Xu 3 की अगर बात करें तो मेरा आप सबसे यही सजेशन रहेगा कि अगर आप Greater Noida में कोई विला प्लान कर रहे हैं और आप अभी उसको इन्वेस्ट करना चाहते हैं और चाहते हैं आप फ्यूचर में वहाँ आकर रहें, तो ये सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिसके चलते फ्यूचर में ये सेक्टर की डिमांड बढ़ सकती है। और साथ ही साथ अगर आप कोई ऐसी प्रॉपर्टी की तलाश कर रहे हैं जहाँ पे आपकी अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो जाए, लेकिन साथ ही साथ आपको अच्छा रेंट भी आने लग जाए, तो Sector xu 3 के इंडिपेंडेंट विलास बहुत अच्छी चॉइस हो सकते हैं। सो, मैं आशा करता हूँ आपको हर वीडियो की तरह ये वीडियो भी बहुत अच्छी लगी होगी। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। कोई भी Enquiry है Sector xu 3 के बारे में, जू टू के बारे में या Greater Noida के कोई भी अन्य सेक्टर के रिगार्डिंग, तो आपको जो नंबर इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो रहा है, आप हमें उस पर कॉल कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। तो अब हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।